अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है purine salvage deficiency. वैसे बेसिक हमारा टॉपिक है purine salvage pathway. Purine salvage pathway के ये जो साल्वेज पाथवे होता है ये क्या होता है, ठीक है, साफ दिखाई दे रहा है ना आप लोग को? एक सेकेंड। तो हमने कल देखा था कि प्यूरिन सिंथेसिस पाथवे में क्या था। प्यूरिन सिंथेसिस पाथवे में ये वाला देखें, मैं इसको ज़रा रिवाइज करा रहा हूँ क्योंकि ये वहाँ पर थोड़ा यूज़ होगा कि राइबोज 5 फास्फेट जो था उसके ऊपर एंजाइम एक्ट करता था PRPP phosphoribosyl pyrophosphate synthase enzyme, synthetase enzyme. ये एंजाइम जब एक्ट करता था तो राइबोज 5 फास्फेट से क्या बन जाता था, फास्फोराइबोसाइल पायरोफॉस्फेट ये बन जाता था PRPP। फिर इस PRPP के ऊपर एंजाइम एक्ट करता था कौन सा, PRPP amidotransferase, याद है, अमाइडोट्रांसफरेज एंजाइम एक्ट करता है। और जब अमाइडोट्रांसफरेज एंजाइम इसके ऊपर एक्ट करता है तो PRPP से क्या बन जाता है, IMP, inosine monophosphate. क्या बन जाता है, इनोसिन मोनोफॉस्फेट। अब यही इनोसिन मोनोफॉस्फेट या तो एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट या फिर गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट बन जाता था। एंजाइम कौन सा एक्ट करता था यहाँ पर, इनोसिन मोनोफॉस्फेट डीहाइड्रोजनेज, याद है, डीहाइड्रोजनेज एंजाइम। मैं इसको एक बार रिपीट कर रहा हूं, देखिए इसको गौर से देखिए। राइबोज 5 फास्फेट शुगर के ऊपर आपका एंजाइम एक्ट करता था PRPP synthetase, और उससे क्या बन जाता था, PRPP। PRPP synthetase enzyme है ना, तो PRPP को बनाएगा, ठीक है डॉक्टर यान, तो क्या बन जाएगा, PRPP। अब PRPP बनने के बाद फिर अब इससे क्या होगा कि इसके ऊपर एंजाइम एक्ट करेगा PRPP amido transferase enzyme, ठीक है। अब PRPP amido transferase enzyme इसके ऊपर एक्ट करेगा तो PRPP से क्या बन जाएगा, इनोसिन मोनोफॉस्फेट। अब ये इनोसिन मोनोफॉस्फेट या तो एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट बनाता था या फिर गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट। एंजाइम कौन से एक्ट करता है, इनोसिन मोनोफॉस्फेट डीहाइड्रोजनेज। चलें जी, अब यहाँ पर आ जाए, ये देखिए वो कहता है राइबोज 5 फास्फेट है, इसके ऊपर एंजाइम एक्ट करेगा PRPP synthetase, उससे क्या बन जाएगा आपका PRPP। अब PRPP के ऊपर एंजाइम एक्ट करता है कौन सा, amido transferase, PRPP amido transferase, उससे क्या बन जाएगा आपका, इनोसिन मोनोफॉस्फेट। क्या बन जाएगा, इनोसिन मोनोफॉस्फेट। अब यही इनोसिन मोनोफॉस्फेट या तो ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट बनेगा या फिर एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट। यह भी मैंने पढ़ाया है ऊपर। इनोसिन मोनोफॉस्फेट या तो ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट बन जाता है या फिर एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट बन जाता है। अब यहां पर एंजाइम कौन सा एक्ट करता है? यहां पर एंजाइम कौन सा एक्ट करता है? Inosine monophosphate dehydrogenase. कौन सा? Inosine monophosphate dehydrogenase. ये यहां तक मैंने कल वाली बातें बताई है जो हमने कल पढ़ा था, ठीक है, समझ आ गया, पक्की बात है। आगे बढ़े। अब आगे देखिए, आगे क्या होता है कि अब ये जो ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट बन गया है या एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट बन गया है, पहले इस तरफ आ जाए, पहले ये वाला साइकिल देखते हैं। ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट बन गया है। अब ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट क्या है? ऑफ कोर्स न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड क्या होता है याद करें, एक उसकी शुगर और एक बेस और साथ में फास्फेट। ये मोनोफॉस्फेट है, मतलब एक फास्फेट होगा। ग्वानोसिन मतलब एक शुगर होगी और एक ग्वानिन क्या है, उसकी डबल रिंग वाली बेस है। तो ये क्या बन गया आपका? न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड है ना ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट। और न्यूक्लियोटाइड कहाँ काम आते हैं? न्यूक्लियोटाइड्स कहाँ यूज होते हैं? न्यूक्लिक एसिड्स की सिंथेसिस में, डीएनए की सिंथेसिस में, ठीक है, या फिर आरएनए की सिंथेसिस, यानी न्यूक्लिक एसिड की सिंथेसिस में काम आते हैं। अब ये ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट जो कि न्यूक्लिक एसिड की सिंथेसिस में भी काम आता है, लेकिन इसके ऊपर एक और चीज भी होती है, क्या कि आपका जो ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट जो न्यूक्लियोटाइड है, इसमें से ये मोनोफॉस्फेट रिमूव हो जाएगा। मोनोफॉस्फेट, अब मुझे बताएं ये मेरे पास क्या थी, एक शुगर, ठीक है, यहां पर इसकी नाइट्रोजनस बेस और यहां पर ये न्यूक्लियोटाइड है, ऐसे। अब मैंने इसका ये फास्फेट रिमूव कर दिया, अब ये क्या कहलाएगा? न्यूक्लियोसाइड। अब क्या कहलाएगा? न्यूक्लियोसाइड। तो ये रिमूव हुआ, क्या रिमूव हुआ? मोनोफॉस्फेट रिमूव हुआ, तो क्या बन गया? ग्वानोसिन। ये क्या कहलाता है? न्यूक्लियोसाइड। मैंने बताया था ना न्यूक्लियोटाइड एंड न्यूक्लियोसाइड में डिफरेंस बताया था, और मैंने ये भी कहा था कि उनकी नोमेनक्लेचर कैसे पढ़ते होते हैं, ठीक है। तो ये क्या है आपका? ग्वानोसिन बन गया। अब हमने क्या करना है, अब ये हमारे पास जो ग्वानोसिन जो कि न्यूक्लियोसाइड है, न्यूक्लियोसाइड में क्या क्या चीजें होती हैं? शुगर और नाइट्रोजनस बेस। अब मैं कहता हूं इसमें से मैं ये भी रिमूव कर दूं, शुगर भी रिमूव, पीछे क्या बचेगी? सिर्फ nitrogenous base, that will be the guanine, ठीक है। बाकी ये मैंने नोमेनक्लेचर एक्सप्लेन करके डिटेल में बताई थी कि ग्वानोसिन, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, डाइफॉस्फेट या सिंपल गुआनिन क्यों लिखते हैं, ग्वानोसिन क्यों लिखते हैं, वो आपको I hope so that कि आपको याद होगी। याद है ना? या रिपीट करूं मैं उसको भी? याद है चटा साहब?
याद है? चलें जी, ये क्या बन गया आपके पास? गोवानिन बन गई, ठीक है। अब इसको, ये क्या आपकी फ्री बेस है, ये क्या है? तो ये वाला साइकिल समझ आ गया आपको, पक्की बात है। चलो मैं एक बार इसको रिपीट करता हूँ, इस वाले साइकिल को जो अभी अभी हमने पढ़ा। देखिए इनोसिन मोनोफॉस्फेट से क्या बन गई? Guanosine monophosphate. अब उससे आपका फास्फेट रिमूव हुआ, क्या बन गया? ग्वानोसिन न्यूक्लियोसाइड बन गया। अब इसी ग्वानोसिन न्यूक्लियोसाइड से हमने क्या रिमूव की? शुगर, तो क्या बन गई पीछे? गोवानिन, जो कि एक फ्री बेस है, ठीक है। इस साइकिल को यहीं पे छोड़ दे, आगे आ जाए, इस तरफ मूव करें जरा। अब दूसरे साइकिल की तरफ जाते हैं जो कि एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट वाला है ये। अब इनोसिन मोनोफॉस्फेट से एक साइकिल तो ये चला, हमने कहाँ तक पढ़ लिया? ये यहाँ तक, जिसके ऊपर मैं रेड लगाता जाऊंगा वो हमने पढ़ लिया है, ठीक है। ये हमने यहाँ तक ऐसे पढ़ लिया है, अब हम यहाँ तक भी हमने पढ़ लिया है ना। अब आगे देखते हैं बाकी कौन कौन सा साइकिल रहता है। चलें जी, अब देखें कि एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट बना। अब ये एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट दो तरीकों से टूटेगा। अभी ये तरीका छोड़ दें, इसको बाद में देखते हैं, ठीक है। अभी इसको इस तरफ लेके आए। एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट ये क्या था? न्यूक्लियोटाइड था, ऐसे एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, इसमें शुगर भी है, फास्फेट भी है और राइबोज शुगर नाइट्रोजनस बेस भी है, न्यूक्लियोटाइड है। अब मैं चाहता हूं कि इससे आप मोनोफॉस्फेट रिमूव कर दें, मोनोफॉस्फेट पीछे क्या बचेगा? सिर्फ न्यूक्लियोसाइड। क्या बचेगा? न्यूक्लियोसाइड। और न्यूक्लियोसाइड का नाम क्या है? एडिनोसिन। अच्छा, इसको यहीं पे छोड़ दें, अभी एक और चीज समझ लें, इसको यहीं पे छोड़ दें, इसको अभी फिलहाल के लिए भूल जाए। अब दो चीजें होती है, एक लफ्ज होता है इनोसिन, क्या? इनोसिन। अब जो इनोसिन होती है वो आपकी शुगर, शुगर प्लस हैपोजेंथीन, पढ़ा था हैपोजेंथीन, हैपोजेंथीन नाइट्रोजनस बेस है, क्या है? Nitrogenous base. अगर आपकी नाइट्रोजनस बेस हो हैपोजेंथीन, नाइट्रोजनस बेस हो हैपोजेंथीन और शुगर के साथ अटैच हो, that is called inosine, that is called inosine. And inosine is your nucleotide और न्यूक्लियोसाइड? न्यूक्लियोसाइड, वेरी गुड। ये क्या है? क्यों? क्योंकि इसका फास्फेट ग्रुप ऐड नहीं है, फास्फेट ग्रुप नहीं है, तो inosine is nucleoside. Okay, one more thing, ये आपकी शुगर, ये आपकी शुगर और शुगर के ऊपर आपका अटैच है नाइट्रोजनस बेस एडेनिन, कौन सी? Adenine. Now this nucleoside is called adenosine, this nucleoside is called adenosine. ये दो चीजें समझ आ गई हैं। इसको गौर से समझेगा कि ये अक्सर डॉक्टर्स को भी ये बात समझ नहीं आती, वो इसमें मिस्टेक करते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी कि शुगर के साथ अगर हैपोजेंथीन लगी हो, शुगर के साथ That is called inosine, not hypoxanthine sine osine like that. कि हम जो कह रहे थे ना वो नोमेनक्लेचर में कि उसके साथ ओसिन लगा दिया करो या आइडीन लगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो हालांकि ऊपर नाइट्रोजनस हैपोजेंथीन है, लेकिन हैपोजेंथीनोसिन नहीं है इसका नाम। इसका नाम क्या है? इनोसिन। इसका नाम क्या है? इनोसिन। और अगर इसी शुगर के साथ आपका अटैच हो adenine, that is called adenosine. ये दो चीजें, ये समझ आ गई है। अब हमने पढ़ा था कि डीमाइनेशन रिएक्शन पढ़े थे, डीएमाइनेशन। अब डीएमाइनेशन रिएक्शन में क्या होता है कि अमाइन ग्रुप क्या करते हैं? रिमूव करते हैं। अमाइन ग्रुप क्या करते हैं? रिमूव। अब आपका ये जो एडिनोसिन है, क्या है ये आपका एडिनोसिन, इसके ऊपर होगा डीएमाइनेशन रिएक्शन। कौन सा? डीएमाइनेशन। मतलब आपकी जो एडिनिन है इसके ऊपर जो अमाइन ग्रुप है वो हमने करना है रिमूव। उसको क्या करना है? रिमूव करना है। जब गौर से सुनिएगा, जब एडिनिन की डीएमाइनेशन होती है, किसकी? एडिनिन की डीएमाइनेशन, उसके ऊपर से अमाइन ग्रुप हट जाता है, दैट ये फिर बन जाती है आपकी हैपोजेंथीन। क्या बन जाती है? हैपोजेंथीन। बात समझ आई है? ये हमने पहले पढ़ी भी थी कि आपके अगर एडेनिन की डीएमाइनेशन करें, उसका अमाइन ग्रुप रिमूव करें, अब जब इसका अमाइन ग्रुप रिमूव करेंगे तो ये क्या बन जाएगी? हैपोजेंथीन। क्या बन जाएगी? Now sugar plus hypoxanthine is called inosine. अब आपकी जो एडिनोसिन थी वो क्या बन चुकी है? इनोसिन बन चुकी है। समझ आ गई है? लेकिन अब इनोसिन के ऊपर एडेनिन नहीं लगा हुआ, क्या लगा हुआ है अब? हैपोजेंथीन लगा हुआ है। ये मैं ये वाली बात बता रहा हूं, हमने पीछे पढ़ी भी थी। क्या पढ़ी थी? ये देखें डीमाइनेशन रिएक्शन में कि जब एडेनिन की डीमाइनेशन होती है तो उससे क्या बन जाता है? हैपोजेंथीन बन जाता है। मैं इसको रिपीट करता हूं एक बार फिर ताकि आपको क्लियरली समझ आ जाए कि what I am trying to put in your mind. वो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मैं कहना चाह रहा हूं दो, देखें दो न्यूक्लियोसाइड ले लें, एक इनोसिन एक एडिनोसिन। जो इनोसिन होता है ये शुगर प्लस हैपोजेंथीन होता है, जो आपका एडिनोसिन होता है शुगर प्लस एडेनिन होता है। अब हमने इस पूरे की डीमाइनेशन, क्या की? इसका अमाइन ग्रुप रिमूव किया। जैसे ही अमाइन ग्रुप रिमूव करेंगे तो एडेनिन की जगह पर अब क्या आ जाएगा? Hypoxanthine. Now hypoxanthine plus sugar is called inosine. समझ आ गई है? अब अगर मैं इसी इनोसिन से मैं ये शुगर रिमूव कर दूं, पीछे क्या बच जाएगा? सिर्फ हैपोजेंथीन। क्या बच जाएगा? हैपोजेंथीन। समझ आ गया ये पॉइंट? नहीं समझ आया डॉक्टर अयान?
मैं कह रहा हूँ बड़ा आसान।
बड़ा आसान सा था, गुड। अब देखिए, अब मैं इसको आपको स्केच पढ़ाता हूं, इंशाल्लाह समझ आ जाएगा, ठीक है।
मैंने एक डॉक्टर को सुना है, वो जब ये समझा रहा था ना ये वाला लेक्चर, बेचारा जूम पे पढ़ा रहा था, तो कोई 10 मिनट लगा दिया उसने ये समझाने समझाने में। तो वो बार बार स्टूडेंट्स को कह रहा था कि डॉक्टर हाफिज आतिफ साहब माशाल्लाह काफ़ी अच्छे डॉक्टर हैं, पाकिस्तान के फेमस डॉक्टर हैं, तो वो कह रहे थे अल्लाह के वली हो, समझ लो समझ लो मैं क्या कहना चाहता हूँ, अल्लाह के बंदो। वो बेचारा बार बार समझा समझा के थक गया। खैर अब देखें, अब एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट की फास्फेट हुआ रिमूव, न्यूक्लियोटाइड था, पीछे क्या बच गया? Nucleoside, that is called adenosine. Adenosine है, it does mean that it is sugar plus adenine, sugar plus. अब इसकी हमने की डीअमाइनेशन, क्या की? एंजाइम जो इन्वॉल्व था वो है एडिनोसिन डीअमाइनेज, एडिनोसिन डीअमाइनेज। इस एंजाइम ने इसकी की डीअमाइनेशन। जब ये इसकी डीअमाइनेशन करेगा तो अभी हमने देखा एडिनोसिन से क्या बन रहा है? इनोसिन बन रहा था ना। जब हम इसकी एडिनोसिन की यानी एडिनिन की डीअमाइनेशन कर रहे थे तो उससे क्या बन रहा था? हाइपोजेंथीन, यानी हाइपोजेंथीन प्लस शुगर क्या बन रहा था? इनोसिन। समझ आ गया कि ये एडिनोसिन की जो डीमाइनेशन होगी उससे इनोसिन कैसे बनता है? समझ आ गई थी ये बात? आगे बढ़ूं मैं अब? अच्छा, अब आगे वो कहता है कि ये इनोसिन भी क्या है? न्यूक्लियोसाइड है। इनोसिन भी क्या है? न्यूक्लियोसाइड। एडिनोसिन भी क्या था? न्यूक्लियोसाइड था। अब वो कहता है, आगे देखें क्या कहता है वो कहता है, अब मेरी स्पीड तेज तो नहीं है, ठीक है स्पीड। वो कहता है कि इसी इनोसिन से अब मैं क्या रिमूव कर रहा हूं? शुगर रिमूव कर रहा हूं, है तो पीछे क्या रह जाएगा? पीछे एडेनिन रह जाएगा कि हाइपोजेंथीन रह जाएगा? ऑफ कोर्स हाइपोजेंथीन। क्यों? क्योंकि इनोसिन क्या था? शुगर प्लस हाइपोजेंथीन था। हाँ, पहले एडेनिन था लेकिन उसकी डीमाइनेशन हुई तो अब क्या हो गया है? हाइपोजेंथीन। तो अब मैं ये शुगर रिमूव करूंगा तो पीछे क्या रह जाएगा? हाइपोजेंथीन रह जाएगा। क्या रह जाएगा? हाइपोजेंथीन। समझ आ गया है? पक्की बात है। चलें जी, ये दो चीजें बन गई हमारे पास। अब हमने कहां तक कवर, इसको रिपीट करने की जरूरत है?
सर, एक चीज बता दो, एडेनिन का क्या करें तो ग्वानिन बनता है?
जी जी, एडेनिन से गुआनिन, वो भी इसी तरह का प्रोसेस होता है कि उसकी भी डीमाइनेशन होती है, उसकी भी डीमाइनेशन होती है, ठीक है, उसकी भी डीमाइनेशन होती है, लेकिन वो डिफरेंट वे में होती है। बस आप इतना ही देख लें बस कि वो भी गुआनिन भी एडेनिन से ही बनती होती है। चलें, ये अब ये वाला भी हमारा साइकिल कवर हो गया। कौन सा वाला? मैं इसको रेड से कर देता हूँ, है ये वाला भी हमारा यहां तक कवर हो गया है ना। अब ये वाला हमारा रहता है, कौन सा वाला भला? ये वाला, ठीक है। अब इनोसिन मोनोफॉस्फेट न्यूक्लियोटाइड है, क्या है? न्यूक्लियोटाइड। इससे मैं मोनोफॉस्फेट रिमूव करता हूं, मोनोफॉस्फेट, तो ये क्या बन जाएगा?
Nucleoside, that is inosine. क्या बन जाएगा? इनोसिन। अब इसी इनोसिन से मैं शुगर रिमूव करता हूं, पीछे क्या रह जाएगा? क्योंकि inosine is sugar plus hypoxanthine, तो मैंने शुगर रिमूव कर दी, पीछे क्या रह जाएगा? ये भी समझ आ गया है, पक्की बात है। इस पे भी रेड लगा दूं मैं, हैं? चले इस पे भी रेड लगा देता हूं मैं कि ये भी हमारा हो गया, ये भी, ये यहां तक, ये भी हमारा हो गया। अब कौन सा रहता है? ये वाला, इसको बाद में देखते हैं सबसे लास्ट में, ठीक है। अभी आगे मूव करते हैं साइकिल को। अच्छा, अब जब ये हैपोजेंथीन, इधर से हैपोजेंथीन बन गया, इधर से गोवानिन बन गया, ये दो बन गए। अब जो आपका जेंथीन है, आपका कौन है? अब इस तरह देख लें, चलें आपको एक इंटरेस्टिंग सी बात बता देता हूँ, इसमें मजे की स्टोरी है, अल्लाह करे आपको पसंद है। अब ये जो जेंथीन है ये इसको चाहता है, हैपोजेंथीन और गोवानिन को चाहता है, लेकिन हैपोजेंथीन और गोवानिन इसको नहीं चाहते। इसको वो किसको चाहते हैं? वो चाहते हैं इनोसिन मोनोफॉस्फेट और गोवानिन मोनोफॉस्फेट और एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट। वो कहता है ना क्या है, ये भी इसको चाहता है, ये इसको भी चाहता है, इसको भी चाहता है, लेकिन ये इसको चाहता है, इसको चाहता है, इसको चाहता है, हैं? तो जीतेगा कौन?
एक तरफा मोहब्बत है।
वन साइडेड लव है। कौन जीतेगा? ये जीतेगा जो इसको चाहता है, या फिर ये जीतेगा जिसको ये चाहता है? ऑफ कोर्स AMP जीतेगा। क्यों? क्योंकि ये तो इसको चाहता है, ठीक है, ये तो इसको नहीं चाहता है। दोनों मोहब्बत है। वो कहते हैं ना कि थी तो दोनों मोहब्बत, लेकिन फर्क कितना था कि हम तुमको चाहते थे और तुम उनको चाहते थे। नहीं समझ आया?
ये बातें ऊपर से जाओ।
<laughs>
हाँ, अच्छा, मुझे समझ नहीं आ रहा।
चले खैर वापस आ जाए। अब ये बताने का मकसद क्या था? ये बताने का मकसद ये है कि ये जेंथीन चाहेगा कि गोवानिन और हैपोजेंथीन मेरी तरफ मूव करें, ठीक है, लेकिन हैपोजेंथीन और गोवानिन चाहते हैं कि हम दोबारा वापस अपनी वापस फॉर्म में जाए, वापस उसी के पास जाएं, गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट और एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट के पास जाएं, उसके पास वापस जाएं हम लोग, ठीक है। तो ये जीत जाता है आपका inosine monophosphate, adenosine monophosphate, guanosine monophosphate, और 90% आपका जो ये हैपोजेंथीन बनता है और गुआनिन जो बनता है ये वापस कन्वर्ट हो जाता है किसके पास? गुआनिन मोनोफॉस्फेट और इनोसिन मोनोफॉस्फेट के पास, ठीक है। कितने परसेंट? मतलब वो जीत गया ना जिसके पास 90% चला गया, तो 90% आपका जो हैपोजेंथीन गुआनिन है ये दोबारा क्या बन जाता है? गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट और इनोसिन मोनोफॉस्फेट या फिर adenosine monophosphate. This process is called purine salvage pathway. This is called purine salvage pathway. कि हमने चीजों को यूज किया, चीजों को यूज किया और फिर उन चीजों को दोबारा बना लिया, that is called purine salvage pathway। ठीक है, अब इसमें क्या है कि एक पहली बार चीजों को बनाना, that is called de novo synthesis। पहली बार चीजों को बनाना, ये क्या था? De novo synthesis. अब बनी हुई चीजों को बार बार यूज करना है, उसको रिसाइकल करना, that is called purine salvage pathway, that is called purine salvage pathway। So purine salvage pathway समझ आ गया यहां तक, जितना जहां तक मैंने समझाया। अच्छा, यहां पर एंजाइम एक्ट करता है कौन सा? HGPRT। H से हो गया हैपोजेंथीन, G से हो गया गुआनिन और PR से हो गया फास्फोराइबोसाइल ट्रांसफरेज। फास्फोराइबोसाइल, ये मेरे ख्याल में नीचे भी लिखा, हाँ ये लिखा हुआ है, hypoxanthine guanine phosphoribosyl transferase enzyme. अब ये एंजाइम एक्ट करेगा यहां पर। अब ये एंजाइम क्या करेगा? ये एंजाइम एक्ट करके इधर से हैपोजेंथीन को पकड़ेगा, किसको? हैपोजेंथीन को, प्लस उधर से PRPP, ये वाला PRPP जो ये बनता है ना, इसके बाद बनता था ना ये, इसके ऊपर जब PRPP synthetase act करेगा तो क्या बनता हुआ, क्या बनता है? PRPP। तो आपका ये जो HGPRT enzyme है वो इधर से PRPP को पकड़ेगा, इधर से जो हैपोजेंथीन बनी है उसको पकड़ेगा, दोनों को मिला देगा, दोनों को मिला देगा। ये समझ आ रहा है? नहीं समझ आ रहा? नहीं समझ आ रहा? चलो मैं इसको
PRP कहाँ से पकड़ेगा?
PRPP जो ऊपर पड़ा हुआ है, ये जो इससे बना था, देखिए मैं दोबारा समझा देता हूँ आपको ये purine salvage pathway कैसे है। या फिर मैंने कहा कि जो 90% आपका हैपोजेंथीन और गुआनिन 90% वापस चला जाता है, 90% वापस चला जाता है, ठीक है, उसके पास वो कैसे होता है भला, वो होता कैसे? देखिए ये हमने कहा ना रेबोज 5 फास्फेट जो शुगर थी, इसके ऊपर ये वाला एंजाइम ऐड करता है PRPP synthetase, और क्या बन जाता था? PRPP। याद है ये हमने प्यूरिन सिंथेसिस पाथवे अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया है, PRPP बन गया। अब इसी PRPP के ऊपर एंजाइम ऐड करता है PRPP amidotransferase, और उससे क्या बनता था? Inosine monophosphate. याद आ रहा है कुछ? याद आ रहा है ना? अभी अभी भी मैं पढ़ा के आया हूँ पीछे से। अब ये वाला आपका PRPP जो यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है, ये वाला PRPP, और इधर से हैपोजेंथीन, इधर से हैपोजेंथीन, दोनों को क्या करेगा? इकट्ठे मिला देगा दोनों को। ये HGPRT enzyme आपका इन दोनों को पकड़ेगा इकट्ठा मिला के, जब ये दोनों इकट्ठे मिलते हैं तो क्या बनता है? PRPP क्या है? एक किस्म की शुगर है। क्या है? शुगर। ये देखें ऊपर PRPP plus उसके साथ बेस मिल जाएगी तो क्या बन जाएगा? Inosine monophosphate. क्या बन जाएगा? Inosine monophosphate. मतलब आपका जो PRPP है समझे शुगर प्लस फास्फेट है, शुगर प्लस फास्फेट है, उसके साथ हैपोजेंथीन दोबारा मिल जाएगा वापस, क्या बन जाएगा आपका? इनोसिन मोनोफॉस्फेट बन जाएगा। समझ आ गई है कि ये purine salvage pathway से इनोसिन मोनोफॉस्फेट दोबारा वापस कैसे बनी? ठीक है, अब इधर देखें, अब HGPRT enzyme इधर से गुआनिन को पकड़ेगा, इधर से उसी PRPP को बनेगा, पकड़ेगा। जब गुआनिन के साथ मिलेगी तो क्या बन जाएगा आपका? Guanosine monophosphate. समझ आ गई है? That is called आपका purine salvage pathway. Purine salvage pathway समझ आ गया? ये तो था कि आपका जो महबूब था वो जिसको चाहता था उसके पास चला गया 90%। अब 10% ये भी चांस है कि ज़ैंथीन की तरफ से कन्वर्ट हो जाए। कितने परसेंट? 10%। अब हमने कहां तक कवर कर लिया है, कहां तक कवर कर लिया? देखे ये भी, ये भी और ये भी और ये भी, ये सारा कवर हो गया। अब ये नीचे वाला रहता है, ये वाला रहता है हमारा। अब इसके ऊपर आए, इसको देखते हैं नीचे से। अब इसमें क्या है, इसमें यह है कि आपके हाइपोजेंथीन के ऊपर एंजाइम एक्ट करता है, क्या नाम है उसका? ज़ैंथीन ऑक्सीडेज, ज़ैंथीन ऑक्सीडेज। और ये हाइपोजेंथीन को कन्वर्ट कर देता है ज़ैंथीन में। और सेम गुआनिन के ऊपर एंजाइम एक्ट करेगा ज़ैंथीन ऑक्सीडेज और इसको कन्वर्ट कर देगा ज़ैंथीन में। तो आपकी जो 10% है, 10% गुआनिन और हाइपोजेंथीन से क्या बन जाएगी आपकी? ज़ैंथीन, लेकिन 10%, ठीक है। एंजाइम कौन सा एक्ट कर रहा है? ज़ैंथीन ऑक्सीडेज। समझ आ गया? अब ज़ैंथीन बन जाएगा। अब इसी ज़ैंथीन के ऊपर दोबारा ज़ैंथीन ऑक्सीडेज एंजाइम एक्ट करेगा तो इससे क्या बन जाएगा आपका? Uric acid. क्या बन जाएगा? Uric acid, ठीक है। अब यहां तक आप लोग देख ले बस, क्या बन जाएगा? यूरिक एसिड बन जाएगा। समझ आ गया? ये 10% इस तरफ जाएगा और 90% purine salvage pathway की तरफ जाएगा। समझ आ गई है? अब इसके ऊपर पैथोलॉजी अप्लाई करें, ये आपको नॉर्मल सिंपल साइकिल समझ आ गया है, पक्की बात है। अब इसके ऊपर पैथो अप्लाई करें, ये मुझे आप याद दिलाइएगा, सबसे आखिर में पढ़ेंगे, ठीक है। ये आपने मुझे याद दिलाना है सबसे, बल्कि इसको अभी कर लेते हैं, बाद में भूल ना जाए, फिर इसको भी कर लेते हैं। देखिए, या तो एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट इस तरफ गया था, या फिर एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट क्या है? न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है। इससे क्या बन जाएगा? एडेनिन। पहले इससे एडिनोसिन बनेगा, क्या बनेगा? ये वाला, ये नहीं समझ आ रहा, नहीं समझ आ रहा। देखिए ये आपका क्या है? न्यूक्लियोटाइड है, इससे मोनोफॉस्फेट हुआ रिमूव, पीछे क्या बन जाएगा? एडिनोसिन न्यूक्लियोसाइड। अब इससे शुगर रिमूव हुआ, क्या बन जाएगा? एडेनिन बन जाएगी। क्या बन जाएगी? एडेनिन। अब ये एडेनिन से वापस एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट भी बनता होता है purine salvage pathway. वो कैसे बनता है कि आपका PRPP plus adenine, इसको कौन मिलाएगा? आपका एडिनोसिन फास्फोराइबोसाइल ट्रांसफरेज। ये कौन सा था? ये देखिए, ये कौन? गुआनिन और हाइपोजेंथीन था ना, तो इसीलिए एंजाइम का नाम था हाइपोजेंथीन गुआनिन, और यहाँ पर है एडेनिन, तो एडेनिन फास्फोराइबोसाइल ट्रांसफरेज, ये उन दोनों को मिलाएगा और क्या बना देगा? Adenosine monophosphate. ये आपको सारा साइकिल समझ आ गया है?
सर ये क्या और लोग प्यूरिन।
ये हम मैं अप्लाई करता हूँ इसके ऊपर, ये फार्माकोलॉजी है, पहले पैथोलॉजी अप्लाई करते हैं फिर फार्माकोलॉजी अप्लाई करते हैं। अब पैथो अप्लाई करूं मैं इसके ऊपर, चलें जी अब पैथोलॉजी अप्लाई करते हैं। वो कहता है कि अगर ये देखें adenosine deaminase deficiency, ADA is required for degradation of adenosine and deoxyadenosine। अब देखें वो कहता है ये वाला एंजाइम डिफेक्ट हो गया, एडिनोसिन डीमाइनेज एंजाइम, तो क्या आपका एडिनोसिन कन्वर्ट होगा इनोसिन में? नहीं, उसमें कन्वर्ट नहीं होगा। तो आपका एडिनोसिन कंसंट्रेशन में क्या हो जाएगा? इजाफा बढ़, एडिनोसिन कंसंट्रेशन में बढ़ जाएगा। एडिनोसिन के कंसंट्रेशन में बढ़ने से मतलब आपका जो इसकी हुई डेफिशिएंसी, किसकी, इसकी डेफिशिएंसी होगी एडिनोसिन डाइमाइनेज की, तो जो आपका एडिनोसिन का न्यूक्लियोटाइड था वो बढ़ जाएगा, एडिनोसिन डीऑक्सी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। देखें ADA की हुई डेफिशिएंसी, इसकी डेफिशिएंसी हो गई तो एडिनोसिन बढ़ जाएगा, मतलब एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बढ़ जाएगा, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। याद करना जरा, इम्यून सिस्टम में हमने पढ़ा था, हमने इम्यून सिस्टम में कहा था कि जब आपका एडिनोसिन डीमाइनेज एंजाइम डेफिशिएंट होता है तो फिर आपका DATP बढ़ जाता है, DATP बढ़, जब आपका DATP बढ़ जाता है तो एंजाइम हमने पढ़ा हुआ है रिबोन्यूक्लियोटाइड, कौन सा? ribonucleotide reductase, reductase याद आ रहा है, हमने पढ़ा था इम्यून सिस्टम में कि जब ADA enzyme कम पड़ेगा, कौन सा ADA enzyme कम पड़ेगा तो एडिनोसिन बढ़ नहीं जाएगी। एडिनोसिन एक न्यूक्लियोसाइड है, मतलब न्यूक्लियोटाइड भी, ये मोनोफॉस्फेट है लेकिन ट्राइफॉस्फेट है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट लेकिन डीऑक्सी फॉर्म है। डीऑक्सी का मतलब है ये किसका हिस्सा है? DNA का हिस्सा है। किसका हिस्सा है? DNA। तो आपका DATP बढ़ जाएगा, एडिनोसिन बढ़ जाएगा ना आपका, एडिनोसिन न्यूक्लियोटाइड बढ़ जाएगा, क्योंकि एडिनोसिन की ब्रेकडाउन नहीं हो रही। एडिनोसिन की ब्रेकडाउन कौन कर रहा था? एडिनोसिन। समझ आ रहा है ना? रेस्पॉन्स करें मुझे, नहीं समझ आ रहा? आ रहा है समझ ना? तो आपका ADA जो एंजाइम है इसकी कमी, तो क्या इसकी ब्रेकडाउन होगी एडिनोसिन की? नहीं, मतलब एडिनोसिन अकोमुलेट करेगा और बढ़ जाएगा, तो ये DATP बन जाएगा, और इससे रिबोन्यूक्लियोटाइड रिडक्टेज एंजाइम की डेफिशिएंसी, उसकी डेफिशिएंसी हो जाएगी, मतलब इसका जो काम है वो कम पड़ जाएगा। ये देखें यहाँ पर, ये मुझे बताएं आप, ये वाला enzyme ribonucleotide reductase enzyme inhibit हो रहा है, जब ये एंजाइम इनहिबिट होगा तो क्या आपकी पैरामिडीन सिंथेसिस होगी? नहीं। और इसी तरह यहाँ पर भी मैंने कहा था ये कॉमन एंजाइम है, यहाँ पर भी एक्ट करता होता है, इनसे भी क्या प्यूरिन सिंथेसिस होगी? नहीं। पैरामिडीन सिंथेसिस भी नहीं हो रही, प्यूरिन सिंथेसिस भी नहीं हो रही। It does mean that कि आपके बी सेल्स और टी सेल्स का जो DNA है वो बनेगा प्यूरिन और पैरामिडीन ही नहीं है तो डीएनए भी नहीं बनेगा। तो इस तरह आपको बी एंड टी सेल्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, बी एंड टी सेल्स की डेफिशिएंसी। याद करें इम्यून सिस्टम में हमने कहा था कि बी एंड टी सेल्स की डेफिशिएंसी कैसे होती है कि उनका डीएनए नहीं बनता। डीएनए क्यों नहीं बनता? क्योंकि राइबोन्यूक्लियोटाइड रिडक्टेज एंजाइम की डेफिशिएंसी होती है। इसकी डेफिशिएंसी क्यों होती है? क्योंकि आपका एटीपी बढ़ जाता है। एटीपी क्यों बढ़ता है? क्योंकि आपका ADA adenosine deaminase enzyme की डेफिशिएंसी हो गई। अब समझ आ गया है, पक्की बात है। तो इस तरह आपको lymphotoxicity, आपको मतलब लिम्फोसाइट्स में टॉक्सिसिटी हो जाएगी और वो तादाद में कम हो जाएगी, उनकी डेफिशिएंसी हो जाएगी। तो ये होती है एडिनोसिन डीमाइनेज डेफिशिएंसी। समझ आ गई है? रिपीट करने की जरूरत है? एनीवन? आ गया समझ? पक्की बात है? डॉक्टर रहीम समझ आ गया? चलें जी आगे मूव करें। ये मैंने उसमें भी बताया था आपको, इम्यून सिस्टम में भी मैंने बताया था, मैंने इसको यहाँ पर रिपीट कर दिया फिर से। और ये one of the major cause of autosomal SCID, severe combined immunodeficiency syndrome, immune system में ये कौन सी डिजीज होती है? इसमें बी एंड टी दोनों सेल्स कम पड़ जाते हैं, दोनों की डेफिशिएंसी हो जाती है। पढ़ा था ना हमने immune system, B and T cells दोनों की क्या हो जाती है? डेफिशिएंसी हो जाती है स्किड में। तो यही बात यहाँ पे वो कर रहा है कि लिम्फोसाइट्स, बी लिम्फोसाइट्स या टी लिम्फोसाइट्स दोनों की तादाद में क्या हो जाती है? कमी, तो हमें स्किड हो जाती है। समझ आ गई है ये वाली डिजीज? समझ आ गई आपको एडिनोसिन डीमाइनेज डेफिशिएंसी? दूसरी जो कि इंपॉर्टेंट भी है, that is Lesch Nyhan syndrome. कौन सी? Lesch Nyhan syndrome, that is important. अब मुझे बताएं आप कि यहां पर मैं HGPRT enzyme defect कर रहा हूं, ये वाला एंजाइम मैं क्या कर रहा हूं? डिफेक्टिव है, ये इसकी डेफिशिएंसी है। जब ये वाले एंजाइम की डेफिशिएंसी होगी, ये डिफेक्टिव होगा, तो क्या आपके हैपोजेंथीन से और गुआनिन से क्या आपका ये बन पाएगा? गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट और इनोसिन मोनोफॉस्फेट बन पाएगा? नहीं, ये नहीं बनेगा। मतलब आपका हैपोजेंथीन और गुआनिन मोस्टली किस में जाएगा? ज़ैंथीन में, और ज़ैंथीन से तो आपका यूरिक एसिड आपकी बॉडी में क्या कर जाएगा? अकोमुलेट कर जाएगा। क्या कर जाएगा? अकोमुलेट। तो आपका यूरिक एसिड आपकी बॉडी में बढ़ जाएगा, that is Lesch Nyhan syndrome. समझ आ गई है कि आपका जो HGRT enzyme है ये हो जाएगा डिफेक्टिव। जब ये डिफेक्टिव होगा तो क्या हाइपोजेंथीन और गुआनिन रिसाइकल हो सकेंगे? नहीं। तो मतलब आपका ज़ैंथीन ज्यादा बनेगा, ज़ैंथीन ज्यादा बनेगा, यूरिक एसिड ज्यादा बनेगा, ज्यादा बनेगा ना। पहले 10% सिर्फ आ रहा था, अब तो वापस जा ही नहीं रहा, तो यूरिक एसिड क्या बनेगा?
ज्यादा, ठीक है। अब पहली बात ये यूरिक एसिड क्या हो गया। दूसरी बात ये कि आपकी प्यूरिन सिंथेसिस बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि अब आपके जो सिस्टम है उस सेल के सिस्टम ने देखा कि मेरे पास ज़ैंथीन हाइपोज़ैंथीन नहीं है, गुआनिन नहीं है, मतलब मेरे पास जब ये नहीं होंगे तो क्या ये गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट इनोसिन मोनोफॉस्फेट बनेंगे? नहीं। तो सेल कहेगा मेरे पास गुआनिन मोनोफॉस्फेट कम है, इनोसिन मोनोफॉस्फेट भी कम है, तो मुझे बनानी चाहिए, ऐसे ना। वो कहेगा मेरे पास इनकी कमी हो रही है, इसकी भी कमी, वो ऊपर से फिर ज्यादा बनाएगा, ऊपर से ये ज्यादा बनाएगा। जब ये मजीद ज्यादा बनेंगे, ये मजीद गुआनिन ज्यादा बनेगा, ऐसे मजीद हाइपोज़ैंथीन, तो मजीद आपका ज़ैंथीन, क्योंकि ये एंजाइम तो डिफेक्टिव है, वापस तो जाएगा नहीं, ये ज्यादा बनाता रहेगा, ऊपर से ज्यादा बनता रहेगा, आपका यूरिक एसिड ज्यादा होता रहेगा, तो आपका यूरिक एसिड बहुत ज्यादा तादाद में बढ़ जाएगा और इसके क्रिस्टल्स बन जाएंगे आपकी ब्लड में। किसमें? गोट क्या होती है? गोट, गोट डिजीज,
आयोडीन का
Gout क्या होती है?
थायराइड ग्लैंड की बीमारी।
यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स बन जाते हैं।
यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स बन जाते हैं। कहां पर मोस्टली इसका साइन कहां पे शो होता है?
जॉइंट्स।
जॉइंट्स। मोस्टली कौन सा जॉइंट होता है?
उंगलियों।
नहीं।
एक टो पे ऊपर। Doctor Yan, very good, very good doctor Yan. ये आपका जो फुट होता है ना, उसके ये टो के ऊपर यहाँ पर जो बिग टो होता है, जो बिग टो होता है उसके ऊपर यहाँ पर क्रिस्टल्स बन जाते हैं। यहाँ पर आपका क्या बन जाता है, एक उभार सा बन जाता है और यहाँ पर आपका वो सूजन से हो जाती है आपकी जो है ना टो के जो ज्वाइंट होते हैं ना, that is called gout, ठीक है। इसमें आपका जो यूरिक एसिड होता है उसकी बहुत ज्यादा तादाद जमा हो जाती है यहाँ पर, ठीक है। तो आपको Gout की डिजीज हो जाएगी, ठीक है। तो यूरिक एसिड ज्यादा हो गया। अब इसकी रीडिंग करें, defective purine salvage due to absent HGPRT which converts hypoxanthine to inosine. Of course ये hypoxanthine को किस में कन्वर्ट कर रहा था? And guanine to guanosine monophosphate results in excess uric acid production and de novo purine synthesis. Of course जब उसके पास प्यूरिन्स कम पड़ रही होंगी, वो ऊपर से प्यूरिन ज्यादा बनाएगा, तो प्यूरिन्स की सिंथेसिस भी बढ़ जाएगी और यूरिक एसिड की सिंथेसिस भी, और ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव होती है। तो इस तरह आपका यूरिक एसिड जो है ना वो तादाद में वो आपके ब्लड में बढ़ जाएगा। इसकी Findings क्या होती हैं? इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, आपके सोचने समझने की कुव्वत मुदाफ़ियत कम पड़ जाती है। क्यों? क्योंकि आपके ब्रेन में, कहां पर? आपके ब्रेन में यूरिक एसिड अकोमुलेट कर जाएगा। जब आपके ब्रेन में यूरिक एसिड अकोमुलेट करेगा तो आपका ब्रेन सही तरह काम करेगा नहीं, तो आपको इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी हो जाएगी। सेल्फ म्यूटिलेशन क्या हो जाएगी? Self mutilation, aggression. Self mutilation ये होती है कि आप जो है ना अपने जो पेशेंट होता है ना वो अपने होंठ्स को, लिप्स को और अपनी फिंगर्स को, अपने हैंड्स को चूसता रहता है बार बार, उसकी म्यूटिलेशन करता रहता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसको पेन हो रहा होता है उसके लिप्स में, कहाँ पर? उसके लिप्स में और उसके हैंड्स में पेन हो रहा होता है, तो अपने हैंड्स को और लिप्स को बार बार चूसता रहता है, उसको मुंह में रख के म्यूटिलेशन, सेल्फ म्यूटिलेशन करता रहता है, ठीक है। और हाइपरयूरिसीमिया मतलब आपके ब्लड में जो है ना आपका यूरिन क्या, यूरिक एसिड क्या हो जाएगा?
बढ़ जाएगा। Orange sand sodium urate crystals in diaper, जो बच्चा, जो पेशेंट होगा, जो बच्चा होगा, उसके जो डायपर्स होंगे उसमें, उसके डायपर्स में जो यूरिन का जो कलर होगा वो ऑरेंज होगा और सैंड शेप होगा। सोडियम के जो यूरेट के क्रिस्टल्स आपको दिखाई देंगे, सोडियम यूरेट के क्रिस्टल्स उसके डायपर में आपको दिखाई देंगे। आपको Gout हो जाएगी, आपको डिस्टोनिया हो जाएगा। डिस्टोनिया क्या होता है? डिस्टोनिया होता है कि आपकी मसल कंट्रैक्शन डिसऑर्डर होता है, आपके जो मसल की कंट्रैक्शन होती है उसमें क्या होता है, डिसऑर्डर हो जाता है। और आपको मैक्रोसाइटोसिस, ये भी आपको मैक्रोफेज का प्रॉब्लम हो जाएगा कि मैक्रोफेज जो है ना वो सही तरह से आपकी जो यहाँ पे जो इन्फ्लेमेशन होती है Gout की शक्ल में, यहाँ पर, तो वहां पर आपके मैक्रोफेज और आपके न्यूट्रोफिल्स ने जाके इसको क्या करना होता है, इंगल्फ करना होता है, ठीक है, इसको इन्फ्लेमेशन करनी होती है, ठीक है। तो आपका क्या होता है कि माइक्रोट्यूबुलन, ये मैं थोड़ा जरा डीप जा रहा हूँ, माइक्रोट्यूबुलन डिफेक्ट हो जाता है। माइक्रोट्यूब्यूल्स का काम क्या होता है, एज ए रोड सिस्टम काम करती है। बताया था ना मैंने इम्यून सिस्टम में कि आपकी microtubules as a road system काम करती है, ये आपके लिए रोड होता है। जब आपकी माइक्रोट्यूब्यूल्स ही नहीं होंगी तो क्या न्यूट्रोफिल्स और मैक्रोफेज इस तरफ मूव कर पाएंगे? नहीं, और ये उस तरफ मूव नहीं कर पाएंगे तो ये आपको इन्फ्लेमेशन भी इस तरह आपको इन्फ्लेमेशन कम होती है, ठीक है, और मैक्रोफेज भी उस तरफ मूव करके उसको इंगल्फ नहीं कर सकते। समझ आ गया? अच्छा, हाइपरयूरिसीमिया वही Gout हो जाएगी, pissed off aggression, self mutilation, retardation आपकी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी होगी, डिस्टोनिया वही आपकी मसल कंट्रैक्शन डिसऑर्डर हो जाएंगे आपको, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर फार्माकोलॉजी अप्लाई करूं, हैं, ये समझ आ गया? पैथोलॉजी, नॉर्मल साइकिल समझ आ गया, पैथो समझ आ गई है, फार्माकोलॉजी अप्लाई करते हैं। अब क्या है, आपने अगर Gout डिजीज हो जाए आपको, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे आपको Gout डिजीज या फिर lesch nyhan syndrome हो गया है, तो आपने एलोप्यूरिनोल ये ड्रग देनी है या फिर फेबॉक्सिस्टेट या फिर आपने कौन सी एलोप्यूरिनोल ड्रग देनी है। इनका काम है ज़ैंथाइन ऑक्सीडेज को इनहिबिट करना। जब ये एंजाइम इनहिबिट हो जाएगा, जब ये एंजाइम इनहिबिट, तो क्या हाइपोज़ैंथीन से ज़ैंथीन बनेगी? नहीं। गुआनिन से ज़ैंथीन बनेगी? नहीं, क्योंकि हाइपोज़ैंथीन और गुआनिन से ज़ैंथीन कौन सा एंजाइम बनवा रहा था? ज़ैंथीन ऑक्सीडेज। अब इस एंजाइम को हम क्या कर रहे हैं, इनहिबिट कर रहे हैं। कौन सी ड्रग दे के? एलोप्यूरिनोल और फेबॉक्सीस्टेट, ये हम ड्रग दे के इसको इनहिबिट कर रहे हैं। जब ज़ैंथीन ऑक्सीडेज इनहिबिट हो जाएगा तो क्या आपका ज़ैंथीन बनेगा? जब ज़ैंथीन नहीं बनेगा तो यूरिक एसिड बनेगा? नहीं। तो इस तरह हम आप Gout को या फिर आप lesch nyhan syndrome को क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। ये समझ आ गया है? आगे बढ़ूं। अच्छा, अब एक सूरत में कि आपका ये तो आप कहते हैं कि सर जी ये तो आप उस शक्ल में दे सकते हैं कि जब हम चाहते हैं कि मजीद यूरिक एसिड ना बने, लेकिन सर जी पेशेंट के अंदर पहले से यूरिक एसिड बन चुका है, उसको Gout हो चुकी है, उसका ट्रीटमेंट क्या करें हम? तो मैं कहता हूं उसके लिए आप ड्रग यूज करें Rasburicase drug, ये यूरेट ऑक्सीडेज की तरह काम करती है, मतलब आपके यूरिक एसिड की ब्रेक डाउन करके एलेंटोइन बना देगी। क्या बना देगी? सॉरी, रेस्पिरेकेज ड्रग जब हम देते हैं तो ये यूरेट ऑक्सीडेज की तरह काम करती है, मतलब आपके यूरिक एसिड की ब्रेक डाउन करके क्या बना देगी? एलेंटोइन। और ये एलेंटोइन की क्या हो जाएगी? आपकी बॉडी से एक्सक्रीशन हो जाएगी यूरिया की शक्ल में। किस शक्ल में? यूरिया की शक्ल में। तो जो आपका यूरिक एसिड बना था उसकी क्या हो रही है? एक्सक्रीशन हो रही है। कौन सी ड्रग से? रेस्पिरेकेज। तो उससे आपका जो यूरिक एसिड अकोमुलेट किया हुआ था वो आपकी बॉडी में कम हो जाएगा, ठीक है। तो Gout का ये एक पॉजिटिव साइन एंड सिम्टम यही है कि आपको जो बिग टो है उसके ऊपर आपको इन्फ्लेमेशन वो आपको हो जाएगी, इन्फ्लेमेशन तो नहीं होगी, वहां पर आपको क्या हो जाएगा, वहां पे यूरिक एसिड क्रिस्टल्स उसका बन जाएंगे और आपके ब्लड में जो है ना वो क्रिस्टल्स यूरिक एसिड के वो भी ज्यादा होंगे। ये उसकी Findings होगी। समझ आ गया है? पक्की बात है।
जी सर।
तो ये देखें, ये हमने इसकी रीडिंग भी कर ली। ट्रीटमेंट में एलोप्यूरिनोल और फेबॉक्सिस्टेट सेकंड लाइन है, ठीक है। फेबॉक्सिस्टेट ये यूज करते हैं, या फिर हम रेस्पिरिकेज भी इसको यूज करते होते हैं, ठीक है, फर्स्ट लाइन के तौर पर, ठीक है। और कोई क्वेश्चन आप लोगों का तो कोई चीज़ समझ ना आई हो, है? सब क्लियर हो गया है? कोई चीज़ मैं छोड़ तो नहीं दी? मुझे क्यों लग रहा है कि मैंने कोई चीज़ छोड़ दी है, हैं? देखें, मैं देख लूँ कि कोई चीज़ रह ना गई, आप लोगों को कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग देख लें, या फिर मैं इसको एक बार रिपीट कर दूं जल्दी जल्दी सब सारे को। चले मैं एक बार भगा के रिपीट कर देता हूँ उसको जल्दी जल्दी। वो कहता है राइबोस 5 फास्फेट से आपका क्या बनता है? PRPP synthetase act करेगा तो क्या बन जाएगा? PRPP। PRPP के ऊपर एंजाइम एक्ट करेगा PRPP amidotransferase, उससे बन जाएगा इनोसिन मोनोफॉस्फेट। अब इनोसिन मोनोफॉस्फेट से या तो ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट या फिर एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट बन जाएगा। एंजाइम कौन सा एक्ट करेगा? Inosine monophosphate dehydrogenase. अब ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट न्यूक्लियोटाइड है, इससे फास्फेट रिमूव होगा तो न्यूक्लियोसाइड बन जाएगा, that is guanosine. अब ग्वानोसिन से शुगर रिमूव होगी तो बन जाएगा ग्वानिन। इधर से आपके एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट से फास्फेट रिमूव होगा तो एडिनोसिन, एडिनोसिन के ऊपर एंजाइम एक्ट करेगा एडिनोसिन डीमाइनेज, तो आपका क्या बन जाएगा? इनोसिन। एडेनिन से बन जाएगा हैपोजेंथीन। जब इनोसिन से आपका शुगर रिमूव होगी तो बेस बन जाएगी हैपोजेंथीन। अब इसी हैपोजेंथीन और ग्वानिन के ऊपर एंजाइम एक्ट करेगा HGPRT, ये PRPP और इन दोनों को मिलाएगा और वापस purine salvage pathway की तरफ मूव कर जाएगा। और या फिर, और ये 90% यही केस होता है कि वापस चला जाता है। 10% में ज़ैंथीन ऑक्सीडेज एक्ट करेगा और ये दोनों क्या बन जाएंगे? ज़ैंथीन। ज़ैंथीन से फिर यूरिक एसिड, और यूरिक एसिड अकोमुलेट कर जाता है। अगर आपका HGPRT defect हो तो आपका यूरिक एसिड अकोमुलेट कर जाएगा, that will cause the Lesch-Nyhan syndrome या फिर Gout काज कर देगा, ठीक है। और अगर आपका ADA defect हो तो फिर आपका एडिनोसिन एक्युमुलेट कर जाएगा, इससे आपको क्या होगा, आपकी प्यूरिन सिंथेसिस, आपको जो B and T cells की डेफिशिएंसी आपको हो जाएगी, ठीक है। और इसी तरह एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट से एडेनिन भी तो बनती है इसके तौर से, लेकिन एडेनिन प्लस PRPP को APRT जब मिलाएगा तो दोबारा क्या बन जाएगा, AMP। Drugs दो हैं, एलोप्यूरिनोल, फेबॉक्सिस्टेट जो आपके ज़ैंथीन ऑक्सीडाइज की इनहिबिटर्स हैं और यूरिक एसिड की फॉर्मेशन को रोकती हैं, और एक और ड्रग है रेस्पिरिकेज जिसका काम यूरेट ऑक्सीडेज की तरह का होता है कि यूरिक एसिड की ब्रेक डाउन करके एलोटिनोइन और उसको यूरिया के जरिए बाहर एक्सक्रीट करा देता है, ठीक है। समझ आ गया? कोई क्वेश्चन तो नहीं है? चलें जी, ओके, अल्लाह हाफिज़।